हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है सितंबर की 22 तारीख। वीडियो की शुरुआत करते हैं खूबसूरत वाइट एडेनियम से। यहाँ पर आप लड्डू गेंदा के प्लांट देख रहे हैं और एक और चीज़ दिखाती हूँ। ये देखिए सीड पॉट रेडी हो रहे हैं वाइट एडेनियम में। इस तरह से आने वाले दिनों में आपको कई सारे प्लांट्स वाइट एडेनियम के भी देखने को मिलेंगे मेरे टैरेस गार्डन में। और आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ मेरे गार्डन का एक ऐसा प्लांट जिसको निकालते निकालते मैं थक गई सेपरेट करते करते, लेकिन वो प्लांट मेरे गार्डन में उगना नहीं छोड़ रहा है फ्रेंड्स। तो चलिए फिर मैं दिखाती हूँ कौन-कौन से ऐसे प्लांट्स हैं जो मेरे गार्डन में फ्री में उगते रहते हैं। तो ये देखिए एक विनका, ये वाली वैरायटी मेरे गार्डन में जगह-जगह उगते रहते हैं। और ये है दूसरे नंबर पर टोरेनिया। टोरेनिया का प्लांट इतना हो गया है, इतना हो गया है कि मैं बांटते बांटते भी थक गई और हटाते हटाते भी थक गई हूँ। तो आज भी मुझे बहुत सारे प्लांट्स निकालने हैं। कुछ दिनों पहले भी मैंने गुलाब के प्लांट से बहुत सारे टोरेनिया के प्लांट को हटाया था और फिर से इसमें देखिए कितने सारे और बेबी प्लांट निकल आए हैं। फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है और इनको मुझे निकालना है। तो देखिए दो तीन प्लांट्स को मैंने यहाँ से हटा दिया है। एक हाथ से नहीं बन पाता वीडियो शूट करना और प्लांट को निकालना, इसलिए मैं आपको निकालते हुए नहीं दिखा पाई। इसको आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसमें भी कितने सारे टोरेनिया के प्लांट निकल आए हैं। तो ये जो वैरायटी है टोरेनिया की, पर्पल और वाइट शेड का, ये मेरे गार्डन से जाने का नाम नहीं लेता। एक बार आ गया है तब से, लगभग चार साल पहले मैंने इसका एक प्लांट नर्सरी से लिया हुआ था। उसके बाद से ये मेरे गार्डन को छोड़कर नहीं जाता। इसका ना तो मैं सीड कलेक्ट करती हूँ और ना ही मैं कटिंग लगाती हूँ। ये अपने आप ही सीड से मल्टीप्लाई होते रहता है, क्योंकि इसके सीड मिट्टी में गिरते रहते हैं और जब इसका प्लांट ख़राब हो जाता है, सूख जाता है, तो मैं इसको कंपोस्ट बिन में डाल देती हूँ। कंपोस्ट बिन में डालने के कारण इसके जो सीड होते हैं वो कंपोस्ट में मिल जाते हैं और जब हम पॉटिंग सॉइल तैयार करते हैं तो मिट्टी के साथ-साथ बीज भी सभी पॉट में जाते हैं और फिर वो नए-नए प्लांट्स जर्मिनेट होते रहते हैं। बहुत सारे प्लांट्स मैंने स्कूल में भी लगा दिया है, बहुत सारा प्लांट मैंने बांट भी दिया है। उसके बाद भी देखिए ये प्लांट कितना है मेरे गार्डन में। आप अभी देखेंगे फ्रेंड्स, देख रहे हैं, ये देखिए कितने सारे हैं। और यहाँ पर भी ये पर्सलेन, पर्सलेन भी सीड से उगता है मेरे गार्डन में। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत सारे। मैं तो इसको घास की तरह निकालती हूँ।
ये इसके सीड भी मिट्टी में गिरते रहते हैं और नए नए बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। तो इस तरह से आप भी किया करें, जब भी आपका प्लांट सूख जाता है तो उसको कंपोस्ट में डाल दीजिए। और इसके सीड कलेक्ट करना भी बहुत आसान है। वाइट कलर के बिल्कुल छोटे छोटे दाने, जैसे पिटूनिया के सीड होते हैं ना, वो ब्लैक कलर के होते हैं और इसका सीड होता है वाइट कलर का होता है। तो इसको भी आप कलेक्ट कर सकते हैं। जो स्पेंट फ्लावर होते हैं उसको, उसमें सीड पॉट रेडी होता है, उसके बाद आप उसको कलेक्ट करके रख सकते हैं। और देखिए मैं आपको दिखाती हूँ गिन कर, एक, दो, दो हो गया, ये तीन, यहाँ पर चार, ये पाँच और ये छः, देखिए, और काफ़ी हेल्दी है। ये सात, ये विनका के सात हो गया। और यहाँ आप देख रहे हैं ये तुलसी माता है, इसको हटा देते हैं। और ये आठ हो गया, आठ प्लांट। ये देखिए ये नौ पर्सलेन करके, यहाँ पर दस हो गया, एक और पर्सलेन, और ये विनका ग्यारह फिर से, और यहाँ बारह, देखिए ये भी, और ये तेरह प्लांट छोटा सा, और यहाँ पर है चौदह, और ये हो गया पंद्रह। देखिए टोटल पंद्रह प्लांट अभी निकल गए और मात्र तीन गमले से निकला है ये प्लांट। तीन जो पॉट थे गुलाब के, उसी में ये सारे प्लांट्स उगे हुए थे। देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो आज मैं इनको निकाल लगाऊंगी क्योंकि फेंकने का मन नहीं होता इतना हेल्दी प्लांट को। और दो प्लांट को अभी कुछ देर पहले ही मैंने इनको रिपोर्ट किया था, ये उस तरफ दूसरे गमले में लगे हुए थे, तो इनको हटाऊंगी। ये जो बालसम का प्लांट आप देख रहे हैं ना, अब ये कंप्लीट हो गया। वैसे फ्लावरिंग इसमें चल रही है, लेकिन देखिए ज़्यादा जब लंबा हो जाता है ना तो फ्लावर्स जब कंप्लीट हो जाते हैं, सीड पॉट रेडी हो जाते हैं, तो फर फिर फंगस लगना शुरू हो जाता है, इसलिए समय रहते हटा देना चाहिए। देखिए यहाँ भी विनका है और देखिए इसमें भी टोरेनिया का प्लांट लगा हुआ है, कैलेन कोई हाइब्रिड है। तो ऐसे बहुत सारे प्लांट मेरे गार्डन में निकलते रहते हैं। तो देखिए मैंने बालसम को हटा दिया और उसको आ, दो प्लांट लगे हुए थे बालसम से, वो भी अपने आप सीड से ही ग्रो हुए थे। और देखिए एक एक पॉट में मैंने तीन तीन चार चार टोरेनिया के प्लांट को लगाया है, क्योंकि हमारे पास यदि हम एक एक सिंगल पॉट सिंगल प्लांट को लगाते रहेंगे तो फिर पॉट का प्रॉब्लम, कितना सारा हम गमला खरीदेंगे, इसलिए मैंने तीन तीन चार चार प्लांट को एक ही में लगा दिया। और ये देखिए बालसम के सीड हैं, आपको मैं दिखाती हूँ। मैं बालसम का सीड भी कलेक्ट नहीं करती, ये सारा जो देख रहे हैं ना प्लांट, ये कंपोस्ट बिन में जाएगा। यहाँ पर झाड़ू लगा के पूरा मैं कंपोस्ट में डाल दूँगी और नेक्स्ट ईयर फिर सीजन आने पर ये अपने आप जर्मिनेट होते रहेंगे। और ये कैलेन कोई है हाइब्रिड, तो इसको भी मैं छोटे से पॉली बैग में लगा दूँगी। तो इस तरह से कितने सारे मेरे गार्डन में आप देख सकते हैं प्लांट लगे हुए हैं, उगते हैं अपने आप ही और बजट गार्डनिंग हो जाता है, प्लांट ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बहुत सारा, बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं जिनको मैं ख़रीदती नहीं हूँ और आप सभी जानते हैं कि मैं शॉपिंग बहुत कम करती हूँ, प्लांट शॉपिंग। और ये देखिए फ्रेंड्स, विनका को मैंने इसमें लगा दिया है। ये वेस्ट मटेरियल है, ये डिब्बा था और दो तीन साल पहले मैंने इसको निकाला हुआ था डिब्बा को। और इस तरह से देखिए कितना प्यारा लग रहा है और काफ़ी हेल्दी प्लांट है सभी, ऐसा नहीं है कि बीमार प्लांट है, सभी हेल्दी प्लांट है। और ये एक और विनका है, इसको भी मैं लगा देती हूँ इसी में। तो इस तरह से हमारे जो गार्डन में फ्री के प्लांट रेडी होते रहते हैं, उनको आप सेपरेट करते रहें और अपने गार्डन को खूबसूरत बनाते रहें। तो मेरा आज का वीडियो कैसा लगा, इतने सारे फ्री के प्लांट देखकर आपको कैसे लगे, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग। और एक चीज़ और दिखा देती हूँ, ये जो देख रहे हैं ना टोरेनिया का तो ये ब्रांच टूट गया है, तो इसको भी आप लगा सकते हैं। ये कटिंग से भी बहुत इजीली ग्रो हो जाता है, लेकिन मैं कटिंग नहीं लगाती, मेरे यहाँ तो सीड से ही बहुत सारे जर्मिनेट होते रहते हैं। देखिए ये सिंपल तरीका कटिंग से भी ये रेडी हो जाता है। इसका अपडेट दिखा दूँगी मैं कुछ दिनों में। तो मिलते हैं फिर, आज यही शेयर करना था। Happy gardening, bye, thank you.